हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं चैनल Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ लर्निंग के 2021 और 22 सेशन के अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज का एडमिशन जो है स्टार्ट कर दिया गया है, लेकिन बहुत सारे छात्र जो हैं अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के अलग अलग सब्जेक्ट में जो है एडमिशन ले रहे हैं, तो वो जो है इसी चीज़ को लेकर कन्फ्यूजन में है कि आखिर जो है उन्होंने सब्जेक्ट का जो है फ़ीस कितना है। तो आज हम इसी के ऊपर में चर्चा करेंगे। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को SCBRIBE कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा ताकि DUSOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पे आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज का एडमिशन जो है स्टार्ट है, चाहे वो बीकॉम प्रोग्राम हो, बीए पॉलिटिकल साइंस हो, इंग्लिश ऑनर्स हो या फिर जो है बीकॉम ऑनर्स हो, सभी का जो है एडमिशन स्टार्ट है। लेकिन फीस को लेके जो है छात्र परेशान है कि आखिर उनको जो है कितना फीस जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में, जिस भी कोर्सेज में वो जो है एडमिशन लेना चाहते हैं उनको देना होगा। तो दोस्तों, आपको जो है या तो प्रोस्पेक्टस जो है आप डाउनलोड कर ले, यहाँ पे जो है आप देख सकते हो सभी का जो है फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर का फीस, यानी कि टोटल एक साल का जो फीस है यहाँ पे अलग अलग कोर्सेज का, चाहे वो बीकॉम ऑनर्स का यहाँ पे देख सकते हो ये जो है चार हज़ार चालीस है, बीकॉम प्रोग्राम का ये भी जो है चार हज़ार चालीस है, बीए ऑनर्स इंग्लिश का ये भी जो है चार हज़ार चालीस है, बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस का ये भी जो है चार हज़ार चालीस है, बीए प्रोग्राम का ये भी जो है चार हज़ार चालीस है। यानी कि टोटल फीस जो है आपको चार हज़ार चालीस रुपये जो है जनरल जो छात्र हैं उनको देना है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के एक साल का टोटल ये फीस है। इसी में आपको जो है स्टडी मटेरियल भी मिलेगा, सारा फैसिलिटी जो है आपको इसी में दिया जाएगा, चाहे वो लाइब्रेरी का फैसिलिटी हो या फिर जो है आपको आई कार्ड हो या फिर जो है फी रिसिप्ट हो, सारा जो है इसी चीज़ में आपका जो है होगा। बाकी अगर आप जो है एडमिशन लेंगे उस समय में आपको रजिस्ट्रेशन फीस जो है एक्स्ट्रा जो है, अगर आप जनरल हो तो आपको पाँच सौ रुपये लगेंगे, अगर आप जो है S C S T O B C हो तो आपको ढाई सौ रुपये जो है देने होंगे, ये जो है रजिस्ट्रेशन फीस होगा। तो इसका जो है ध्यान रखिएगा। बाकी जो है P W B D category के जो छात्र हैं उनको जो है सिक्सटी फाइव रुपये जो है ओनली देना होगा और इसमें जो है इसका प्रूफ भी जो है आपको साथ में अपलोड करना होगा, तभी जो है आपको एडमिशन मिलेगा। तो ध्यान रखिएगा, ये जो है टोटल फीस है आपका सभी कोर्सेज का लगभग जो है इस बार सेम है, तो ये जो है ज़रूर दे, देख लीजिएगा। बाकी अगर आप जो है खुद से एडमिशन लेना चाहते हो, यानी कि वेबसाइट पे जाके आप जो है खुद से अपने लैपटॉप या कंप्यूटर या फिर जो है मोबाइल से एडमिशन लेते हो तो आपको जो है लगभग इतना ही फीस देना होगा। अगर आप जो है साइबर कैफ़े में जाते हो तो लगभग आपको जो है चार पाँच सौ रुपये जो है एक्स्ट्रा फीस जो है देने होंगे, यानी कि चार हज़ार ये, चार हज़ार चालीस ये टोटल जो है आपको एप्लीकेशन फ़ीस यानी कि रजिस्ट्रेशन फ़ीस पाँच सौ रुपये, यानी कि पैंतालीस सौ और पाँच सौ अगर आप साइबर कैफ़े में जाते हो तो एक्स्ट्रा, यानी कि टोटल जो है आपको पाँच हज़ार लग जाएंगे अगर आप साइबर कैफ़े से एडमिशन लेते हो। अगर आप जो है खुद से लेते हो एडमिशन तो आपको जो है पैंतालीस सौ के अंदर में आपका एडमिशन जो है कंफर्म हो जाता है। तो मेरा सजेशन यही है, अगर आप खुद से एडमिशन ले पाते हो तो आप जो है खुद से ले ले। बाकी कोई सवाल है या फिर कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट करके या फिर Instagram पे पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी शुक्रिया, धन्यवाद।